सीवीसी पीजे थॉमस की नियुक्ति पर सवाल उठाकर सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को एक और झटका दिया है। कोर्ट ने थॉमस की नियुक्ति पर सरकार को आड़े हाथों लेते हुए सवाल किया कि जिस व्यक्ति पर आपराधिक मुकदमा दर्ज है, उसे प्रमोशन कैसे दी गई। इस मामले पर कोर्ट ने सरकार से जवाब मांगा है। जवाब देने के लिए कोर्ट ने सरकार को दो हफ्तों का वक्त दिया है। गौरतलब है कि पामोलिन के निर्यात करने के मामले में दायर की गई चार्जशीट में पीजे थॉमस का भी नाम शामिल है। सुप्रीम कोर्ट के इस जवाब तलब से सरकार की मुश्किलें और बढ़ गई हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने ये पूछा कि जब किसी ऑफिसर के खिलाफ डिपार्टमेंटल चार्जशीट भी होती है, तब भी उसको प्रमोट नहीं किया जाता, उसका प्रमोशन सील्ड कवर में डाल दिया जाता है, तो ऐसे आदमी को सीवीसी कैसे बनाया जा सकता है?